बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका आइस क्यूब एजुकेशन ग्रुप पे। और अभी हम लोग अध्ययन कर रहे हैं केमिस्ट्री का, और केमिस्ट्री के एक महत्वपूर्ण पार्ट का अध्ययन कर रहे थे जिसका नाम था पदार्थ का वर्गीकरण। और पदार्थ के वर्गीकरण में हम लोग भौतिक विभाजन देख चुके हैं। भौतिक विभाजन को ही पदार्थ के भौतिक विभाजन को ही पदार्थ की अवस्था कहते हैं। और एक अन्य विभाजन होता है जिसे कहते हैं पदार्थ का रासायनिक विभाजन। पदार्थ के भौतिक विभाजन को अवस्था कहते हैं। उसमें पांच अवस्था पदार्थ की मौजूद है, एक ठोस, एक द्रव, एक गैस, प्लाज्मा, बीसी। और पदार्थ की जो पंच प्रॉपर रासायनिक विभाजन, रासायनिक विभाजन में मुख्य रूप से जो आते हैं शुद्ध पदार्थ, अशुद्ध पदार्थ। अब हम उसे समझने का प्रयास करेंगे कि शुद्ध पदार्थ अशुद्ध पदार्थ क्या होती है। चलिए, तो हमारा जो पाठ है आज का, उस पाठ का नाम है पदार्थ के रासायनिक विभाजन। पदार्थ के रासायनिक विभाजन। चलिए, पदार्थ के रासायनिक विभाजन और पदार्थ के रासायनिक विभाजन की बात करें तो पदार्थ के रासायनिक विभाजन कितने हैं, तो जनरली समझते हैं पदार्थ के जो रासायनिक विभाजन है, रसायन का मतलब होता है अंदर के गुण, अंदर का गुण। जैसे मान लीजिए मैं जैसा दिख रहा हूँ, ये मेरा भौतिक बनावट है, अंदर से मैं कैसा हूँ, ये रासायनिक विभाजन। कहते हैं ना कि मन तुम्हारा पवित्र है, मन साफ है, या फिर मन में मैल है, मन में गंदगी है। तो याद रखिए ये क्या है, शुद्धता अशुद्धता। अगर मैं बोलूँ मन से मैं बहुत साफ हूँ, मेरा मन पवित्र है, तो मतलब मैं शुद्ध हूँ। अगर मेरे मन में मिलावट है, मतलब तुम्हारे मुंह पे कुछ और, मैं अपने तुम्हारे पीठ पीछे कुछ और, तुम्हारे मुंह पे कुछ और, तुम्हारे बगल में कुछ और, तुम्हारे अगल में कुछ और, तो अगर ऐसी बात को उसे कहा जाता है मिलावट है, मन में मिलावट है। और याद रखना इसे कहते हैं अशुद्ध। शुद्ध का मतलब जो एक ही प्रकार हो, अशुद्ध का मतलब जो बहुत प्रकार हो। गौर से देखिए, यानी रासायनिक विभाजन किसके आधार पर है, तो रासायनिक विभाजन याद रखना है शुद्धता के आधार पर। रासायनिक विभाजन किसके आधार पर है, तो रासायनिक विभाजन शुद्धता के आधार पर है। अब इसे समझना है शुद्धता के आधार पर क्या मतलब है। जैसे अगर मैं कहूं, जैसे समझिए चावल खाते हैं, चावल में सिर्फ चावल के कण मौजूद है, वो शुद्ध हो गया। और याद रखिए खिचड़ी खाते हैं, खिचड़ी में चावल, दाल, नमक, उसके बाद पानी, उसके बाद गोभी, कुछ भी मूली वगैरह, सरसों, अदरक वदरक सब मिला देते हैं। ये क्या हो गया, ये हो गया अशुद्ध पदार्थ। जिसमें बहुत प्रकार के पदार्थ मौजूद हो उसे मिलावट, जिसमें मिलावट हो उसे अशुद्ध कहते हैं, जो प्योर जिसे मिलावट न हो उसे शुद्ध कहते हैं। तो रासायनिक पदार्थ के शुद्धता के आधार पर विभाजन, इसे कहते हैं रासायनिक विभाजन। कितने प्रकार के हो सकते हैं, तो दो प्रकार के। कितने प्रकार के, दो प्रकार के। अब गौर करना है दो प्रकार के क्या क्या, तो इसे समझते हैं। अगर गौर कीजिएगा, मैं कैसे बताऊं कि एक शुद्धता के आधार पर दो, एक होता है शुद्ध पदार्थ शुद्ध पदार्थ, जिसे कहते हैं प्योर सब्सटेंस। इसे क्या कहते हैं? प्योर सब्सटेंस, प्योर सब्सटेंस, शुद्ध पदार्थ। और दूसरा है उसे कहते हैं अशुद्ध पदार्थ, अशुद्ध पदार्थ। गौर करना है, इसे कहते हैं इम्प्योर सब्सटेंस। तो अगर मैं बात करूं शुद्धता के आधार पर पदार्थ के कितने प्रकार, तो एक सिंगल फेज में होगा, मतलब एक ही प्रकार के कण मौजूद होगा चावल, और एक होगा जिसमें बहुत प्रकार, बहुत प्रकार के पदार्थ मिले होंगे जैसे खिचड़ी। तो अगर ऐसी बात करें तो उसे क्या कहते हैं, देखिए तो पदार्थ के रासायनिक विभाजन की बात करें तो शुद्धता के आधार पर तो एक क्या हो सकता है शुद्ध पदार्थ, एक क्या हो सकता है अशुद्ध पदार्थ। अगर हम शुद्ध पदार्थ की बात करें तो शुद्ध पदार्थ की बात करें तो जनरली ये देखिए, अगर मैं बात करूं ऐसे, और ये जो गोलाकार है इसका संबंध या तो परमाणु से हो सकता है, नहीं तो अणु से हो सकता है। ये परमाणु हो सकते हैं या फिर अणु हो सकते हैं, क्योंकि हम पिछले क्लास में बात कर चुके हैं कि जितने भी पदार्थ हैं या तो परमाणु से बने होंगे, नहीं तो फिर अणु से बने होंगे। ठीक है, अब इधर की बात करें तो इधर देख लीजिए, अब आप देख के बताइए कि कौन से ऐसे पदार्थ के प्रकार है जिसमें एक ही प्रकार के सिंगल फेज, एक ही प्रकार के कण मौजूद है। देख लीजिए एक ही प्रकार के कण मौजूद है तो इसे कहा जाएगा शुद्ध पदार्थ। और इधर देख लीजिए अलग अलग प्रकार के कण मौजूद है, इसे कहा जाता है अशुद्ध पदार्थ। यानी पदार्थ के दो प्रकार। अब समानता देखिए तो शुद्ध पदार्थ है, शुद्ध पदार्थ को अगर डिफाइन करें तो शुद्ध पदार्थ किसे कहेंगे? मैंने क्या कहा, ये जितने हैं ये तो या तो परमाणु हो सकते हैं, नहीं तो फिर अणु हो सकते हैं। अगर परमाणु या अणु दोनों को मैं क्या कह सकता हूँ, कण कह सकता हूँ, कण याद रखना है। क्या कह सकता हूँ मैं, कण। इसका मतलब है कि शुद्ध पदार्थ किसे कहते हैं, तो कह सकता हूँ कि वैसा पदार्थ, शुद्ध पदार्थ का डिफाइन क्या हो सकता है, डिफिनेशन क्या हो सकता है, वैसा पदार्थ जो एक ही प्रकार के कणों के मिलने से बना हो, एक ही प्रकार के अवयवों के मिलने से बना हो, उसे क्या कहते हैं, शुद्ध पदार्थ। अब गौर करना है, अब एक ही प्रकार के कणों के मिलने से बना हो तो कौन कौन हो सकते हैं जो एक ही प्रकार के कणों के मिलने से बनते हैं। गौर करना है, ये याद रखना है, या तो परमाणु होंगे नहीं तो अणु होंगे। जो एक ही प्रकार के कणों के मिलने से बना हो, एक ही प्रकार के कणों के मिलने से बना हो, उसे क्या कहते हैं, शुद्ध पदार्थ। जो अलग अलग प्रकार के कणों के मिलने से बना उसे क्या कहते हैं, अलग अलग प्रकार के कण। याद रखना है, डिफरेंट टाइप D for type component, इससे बना उसे क्या कहेंगे? अशुद्ध पदार्थ। अब शुद्ध पदार्थ पर हम ध्यान देते हैं तो शुद्ध पदार्थ में जो एक ही प्रकार के कणों से, लेकिन कण में क्या हो सकता है, वो हो सकता है परमाणु या फिर अणु। इसका मतलब साफ साफ है कि एक ही प्रकार के कण में एक तो हो सकता है परमाणु और एक क्या हो सकता है अणु, इससे मिलकर बना हो। और वैसा शुद्ध पदार्थ, बहुत आराम से गौर करना क्योंकि सवाल कई बार एग्जाम में आ चुका है। देखिए, वैसा शुद्ध पदार्थ जो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बना हो उसे तत्व कहा जाता है। और इस तत्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले सन 1961 में, याद रखना, रॉबर्ट बॉयल ने प्रयोग किया था इस शब्द का, तत्व शब्द का। लेकिन तत्व को डिफाइन लिवोजियर ने किया था। बीपीएससी में सवाल पूछा जा चुका है कई बार कि केमिस्ट्री के फादर कौन है, तो केमिस्ट्री के फादर कौन है? लिवोजियर। तो याद रखना है, तत्व के बारे में पूछूं कि तत्व शब्द यूज किसने किया, जीवन में कभी भी इससे पहले कभी तत्व वर्ड कोई किसी ने सुना नहीं होगा, किसी ने बोला नहीं होगा। तो सबसे पहले तत्व वर्ड किसने यूज किया, तो उसका नाम है रॉबर्ट बॉयल, 1961 में। उसके बाद बात करें अणु, तो जो याद रखना है कि वैसा शुद्ध पदार्थ जो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलने से बन, परमाणु के मिलने से बनता है उसे तत्व कहते हैं। और वैसा शुद्ध पदार्थ जो एक ही प्रकार के अणु से मिलने से बनता है, वैसा शुद्ध पदार्थ जो एक ही प्रकार के अणु के मिलने से बनता है उसे कहते हैं यौगिक। और हम लोग एक सेपरेट क्लास लेंगे यौगिक पर, क्योंकि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम लगभग कुछ महत्वपूर्ण यौगिक सवाल पूछ देते हैं। जैसे कई बार यौगिक के समान सूत्र पूछे जाते हैं, तो कई बार यौगिक का यूज पूछ दिया जाता है। और बीपीएससी में सवाल पूछा गया था कि ब्रीदिंग टेस्ट में किस प्रकार के यौगिक का प्रयोग करते हैं, एलपीजी किस प्रकार के यौगिक का संगठन है, सीएनजी किस प्रकार के यौगिक का संगठन है, ऐसे सवाल आ जाते हैं कई बार। तो हम लोग इसके लिए सेपरेट यौगिक का क्लास लेंगे। चलिए, हम लोग इतना समझ चुके हैं कि पदार्थ के रासायनिक विभाजन, तो पदार्थ के रासायनिक विभाजन किसके आधार पर होता है, तो शुद्धता के आधार पर। शुद्धता के आधार पर तो पदार्थ दो प्रकार के, एक शुद्ध पदार्थ एक अशुद्ध पदार्थ। शुद्ध पदार्थ की बात करें तो जो एक ही प्रकार के कणों के मिलने से बना उसे शुद्ध पदार्थ कहते हैं, और जो अलग अलग प्रकार के कणों के मिलने से बना उसे अशुद्ध पदार्थ कहते हैं। अब कण में क्या हो सकता है, तो कण में अणु हो सकता है, परमाणु हो सकता है। शुद्ध पदार्थ में तो जो एक ही प्रकार के परमाणु के मिलने से बना हो उसे कहते हैं तत्व, जो एक ही प्रकार के अणु के मिलने से बना उसे कहते हैं यौगिक। ये हमारा हो गया फाइनल। अशुद्ध पदार्थ में याद रखना है, जिससे अगर आपसे पूछे कि शुद्ध पदार्थ को कितने भागों में बांटा गया तो दो भाग में, एक तत्व और एक यौगिक में। उसी प्रकार से अगर अशुद्ध पदार्थ की बात करें तो अशुद्ध पदार्थ को एक भाग में, जनरली अशुद्ध पदार्थ को ही कहते हैं, भाग नहीं कोई, अशुद्ध पदार्थ को ही समान। देखिए अशुद्ध पदार्थ थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड है, लेकिन सिंपल वर्ड में इसे ही हम लोग गांव देहात में मिश्रण कहते हैं, मिश्रण। तो याद रखना है मिश्रण, मिक्सचर।
तो यह हमारा पार्ट हो गया पदार्थ के रासायनिक विभाजन शुद्धता के आधार पर। अब हम लोग गौर करेंगे यहाँ शुद्ध पदार्थ, अगर फिर से डिफाइन करते हैं शुद्ध पदार्थ जो एक ही प्रकार के कणों के मिलने से बना उसे शुद्ध पदार्थ कहते हैं। और शुद्ध पदार्थ में कहाँ में जोड़ करना भी तत्व पे। तो चलिए हम लोग समझते हैं तत्व। तो अब हमारा अगला जो टॉपिक है वो है तत्व, और इसे बड़ी आराम से समझते हैं क्योंकि मैक्सिमम सवाल इसी पर आता है, पूरा केमिस्ट्री इसी पे डिपेंड है। अगर आप तत्व समझ जाते हैं फिर यकीन मानिए केमिस्ट्री में किसी भी पॉइंट पर थोड़ा सा दिक्कत नहीं होगा। तो सबसे पहला पार्ट हम क्या देखते हैं, तत्व, और इसे अंग्रेजी में कहते हैं एलिमेंट। अब गौर करना है तत्व क्या है। अभी जस्ट हम लोग बात किए कि तत्व क्या है, तो तत्व एक शुद्ध पदार्थ है। चलिए इतना तो तय है, तत्व क्या है, एक शुद्ध पदार्थ है। अब तत्व अगर शुद्ध पदार्थ है कैसे बना हुआ है, तो एक ही प्रकार के परमाणु के मिलने से बना हुआ है। और हम लोग ये समझते हैं परमाणु में कि परमाणु को तोड़ा जा सकता है, नहीं तोड़ा जा सकता। तो डाल्टन ने सबसे पहले 1803 में बताया था कि परमाणु को तोड़ा नहीं जा सकता, अविभाज्य कण है। हालांकि उसे हम देखेंगे कॉन्सेप्ट सही नहीं है, हम लोग जस्ट देखेंगे वही डाल्टन का परमाणु सिद्धांत क्या, उसके बाद देखेंगे डाल्टन के परमाणु सिद्धांत को कैसे सही किया गया, उसमें क्या क्या डिफेक्ट था। तो तत्व की अगर बात करें तत्व क्या है, तो तत्व के बारे में सिंपल सा वे में हम समझते हैं कि तत्व, जैसे कोई भी एक तत्व ले लेते हैं, जैसे हम लोग सबसे पहले लेते हैं सोना, एयू। अब जब सोना को देखा गया तो सोना को अगर आप देखिए, मान लीजिए कि सोना है, तो ये जनरली हम देखते हैं तो सोना एक मेटल है, ठीक है। अब इसमें छोटे-छोटे परमाणु होंगे और परमाणु का आकार 10 के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है, इस बात को याद रखना है। सॉरी, परमाणु के नाभिक का आकार दस के माइनस पंद्रह होता है और परमाणु का आकार दस के पावर माइनस दस मीटर होता है, इस बात को याद रखना है। चलिए ठीक है, अभी हमारा क्या है परमाणु। अब गौर कीजिए, ये हमारा सोना धातु है, ठीक है, मेटल है, और इसके ये जो है ये एक पोर्शन ये है धातु, एक परमाणु, यह एक परमाणु, यह एक परमाणु। अब गौर कीजिए, मैं अगर इसे, इसे एक परमाणु को निकाल के और इसे देखूं, अगर गौर कीजिए, अगर एक परमाणु को मैंने निकाला, अगर परमाणु को आप अगर देखना हो तो परमाणु को देखा जा सकता है एस टी एम माइक्रोस्कोप से, स्कैनिंग टेली इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इसे कहा जाता है एस टी ई एम। इसे देखा जा सकता है। अगर आप रामायण देखें तो रामायण में जो कुंभकर्ण का जो सीन है वो देखिए कितना बड़ा है, लगभग मतलब रावण ऐसे खड़ा है, तीन तले या चार तला पे खड़ा, उसके बाद कुंभकर्ण ऐसे जमीन पे खड़ा, फिर उसे लगभग बराबर। तो कैसे किया जाता है इतना बड़ा, तो याद रखें इसी माइक्रोस्कोप से किसी भी छोटे से छोटे आकार को बड़ा करके दिखाया जा सकता है। तो इसे कहते हैं S T M, scanning scanning electron microscope. अगर आपसे पूछे कि परमाणु को कैसे देखना संभव है, परमाणु को क्या देखा जा सकता है, बिल्कुल देखा जा सकता है, किससे, S T E M microscope से देखा जा सकता है, ठीक है। आप समझिए, अगर ये परमाणु मैंने इस ये सोना धातु अगर इस परमाणु को मैंने निकाल के देखा तो इस परमाणु के जो आकार होंगे इस परमाणु के द्रव्यमान होंगे एवं इस परमाणु के कुछ और गुण हो सकते हैं। जैसे ए परमाणु निकाल कर मैं देखा खा के अगर खट्टा लगा तो ए परमाणु खट्टा तो ए भी खट्टा, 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 सब खट्टा। अगर ए मुझे मीठा लगा तो बाकी सब मीठा, ए अगर तीता लगा तो बाकी सब तीता। अगर इसका आकार दस के माइनस दस मीटर है तो बाकी सबका आकार दस के दस के पावर माइनस दस मीटर। इसका द्रव्यमान अगर मान लीजिए एक सौ संतानवे ए एम यू है तो बाकी सबका द्रव्यमान एक सौ संतानवे ए एम यू। जो मैं आंकड़ा ले रहा हूँ एकदम बिल्कुल सही, आप याद कर लीजिए कि परमाणु का आकार दस के माइनस दस मीटर होता है, जिसे एक एंगस्ट्रॉम कहते हैं, या फिर सोना का जो द्रव्यमान, एक परमाणु का द्रव्यमान कितना, एक सौ संतानवे ए एम यू। अब मैं क्या कह रहा हूँ कि अगर इस परमाणु का द्रव्यमान जितना उतना ही इसका, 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 मतलब एक, एक तत्व में उपस्थित जितने परमाणु हैं सभी का आकार समान है, द्रव्यमान समान है। अगर मुझे खट्टा लगा तो बाकी सब खट्टा लगेगा। इसका मतलब साफ साफ है कि एक ही तत्व में उपस्थित सभी परमाणु का गुण समान होता है, ठीक है। इसलिए तत्व को परिभाषित किया गया, और परिभाषित किसने किया, लिबोजियर ने सबसे पहले। लेकिन अगर आपसे पूछे कि तत्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, तत्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले रॉबर्ट बॉयल ने किया था, याद रखना है, रॉबर्ट बॉयल ने तत्व शब्द का प्रयोग किया था 1961 में, इस बात को याद रखना है। लेकिन तत्व को परिभाषित किसने किया, डिफाइन किसने किया, तो तत्व को परिभाषित, ये सवाल भी कई बार सीडीएस में पूछा जा चुका है कि तत्व शब्द को परिभाषित किसने किया था। तत्व शब्द को सबसे पहले परिभाषित किया था लिबोजियर ने। और बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा जा, जा चुका है कि केमिस्ट्री के पिता कौन है, तो केमिस्ट्री के पिता लिबोजियर हैं, इस बात को ध्यान में रखना है। अब लिबोजियर सबसे पहले जो मैं अभी आपको एग्जांपल दिखा रहा हूं ऐसा, इस बात को सबसे पहले पुष्टि एवं डिफाइन किसने किया था, लिबोजियर ने। लिबोजियर बताते हैं कि तत्व क्या है, तो लिबोजियर बताते हैं कि an element is a pure substance which can not divided by any method. मतलब है साफ साफ कि तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसे किसी भी विधि द्वारा तोड़ा नहीं जा सकता या फिर उसे किसी भी विधि द्वारा उसके गुण को बदला नहीं जा सकता। मतलब साफ साफ है कि अगर आपको सोना दे दिया जाए और सोना को आप मेल्ट कर दीजिए, आपको लोहा दे दिया जाए, लोहा का आप गला दीजिए, लोहा का गलना कितना, पंद्रह सौ अड़तीस डिग्री सी। अगर आपसे पूछे कि सबसे अधिक गलनांक किसका है, कौन ऐसा धातु जो सबसे अधिकतम ताप पे गलता है, उसका नाम टंगस्टन है, लगभग तीन हजार से पैंतीस सौ डिग्री सी पे गलता है टंगस्टन। तो क्या टंगस्टन को अगर हम गला देंगे तो क्या इसका गुण बदल जाएगा? बिल्कुल नहीं। क्या टंगस्टन को अगर, याद रखना, टंगस्टन को किसी भी विधि से अगर इसको तोड़ दिया जाए, इसको नैनो पार्टिकल में बदल दिया जाए, तो क्या इसका गुण बदल जाएगा? बिल्कुल नहीं। याद रखना है, कोई भी मेटल है इसके गुण को किसी भी किसी विधि द्वारा, विधि दो होते हैं, एक यांत्रिक विधि एक रासायनिक विधि। यांत्रिक विधि को भौतिक विधि कहते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे कोई कागज दे दे और बोले कि कागज का गुण बदल दो, दो तरीका है, कागज का नाव बनाते हैं बचपन में हम लोग, अगर मान लीजिए, या जहाज बनाते हैं, बंदूक बनाते हैं, बहुत कुछ खिलौना बनाते हैं, तो उसको मैं अगर तोड़ तोड़ दूँ, छोटा छोटा पार्ट में बदल दूँ, ये हमारा हो गया यांत्रिक विधि। और यांत्रिक विधि से याद रखना है, उसको मैंने क्या किया, बदल दिया, ठीक है, तोड़ दिया, ममोड़ दिया वगैरह, छोटा छोटा पार्ट में कर दिया, यांत्रिक विधि है। अगर मैं उसे जला दूं तो रासायनिक विधि हो जाएगा। मतलब किसी भी पदार्थ के गुण को बदलना हो तो दो विधि से बदला जा सकता है, यांत्रिक विधि, दूसरा रासायनिक विधि से, ठीक है। लेकिन अगर मुझे कही कि क्या तुमने कागज के संगठन को, जैसे कागज किससे बना होता है, सेलुलोज से हम लोग जानते हैं, तो क्या मैंने कागज के संगठन को बदल दिया? बिल्कुल नहीं, कागज के संगठन को मैं नहीं बदल पाया। याद रखना है, चूंकि क्या है, कागज क्या है, तो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। लेकिन अगर बात करें कागज को अगर संगठन को बदलना हो तो कार्बन का, कागज को मुझे जलाना होगा। अगर कागज को मैं जला दूं तो याद रखना बन जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड प्रॉपर, क्योंकि सेलुलोज एक कार्बनिक यौगिक है, कार्बन प्लस ऑक्सीजन बराबर कार्बन डाइऑक्साइड, तो उसके संगठन को मैं बदल सकता हूँ। लेकिन अगर मुझे कोई बोले सोना को बदल दो तो सोना को नहीं बदला जा सकता, लोहा को बदल दो, लोहा को नहीं बदला जा सकता, जा सकता है। आग लगा के या फिर किसी भी विधि द्वारा उसे बदला नहीं जा सकता। इसे ही समान भाषा में कहते हैं तोड़ा नहीं जा सकता। तोड़ा का मतलब, तोड़ना का मतलब होता है बदल देना। तो यहाँ समझिए लिबोजे ने तत्व को कैसे परिभाषित किया, तो तत्व क्या है बताइए, तत्व क्या है, एक शुद्ध पदार्थ है। तत्व क्या है, एक शुद्ध पदार्थ है। पिछले स्लाइड में हम लोग देख चुके हैं तत्व क्या है, एक शुद्ध पदार्थ है। ऐसा शुद्ध पदार्थ है जिसे किसी भी विधि द्वारा, विधि कितने हो सकते हैं, दो, एक भौतिक विधि और एक रासायनिक विधि। याद रखना है physical process and chemical process. अगर आपसे पूछे तत्व क्या है, तो वह शुद्ध पदार्थ जिसे किसी भी विधि द्वारा, किसी भी विधि द्वारा याद रखना क्या नहीं किया जा सकता है, तो उसके गुण को बदला नहीं जा सकता, उसके गुण को बदला नहीं जा सकता, गुण को बदला नहीं जा सकता है, बदला नहीं जा सकता है। तो याद रखना उसे क्या कहते हैं, तत्व कहते हैं। तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसके किसी भी विधि द्वारा, विधि दो हो सकते हैं, फिजिकल विधि और केमिकल विधि, मतलब भौतिक विधि और रासायनिक विधि, इसके द्वारा उसके गुणों को बदला नहीं जा सकता, उसे क्या कहते हैं, तत्व कहते हैं। इसके बाद तत्व को कुछ दिन बाद ऐसे डिफाइन किया गया, समझना इस बात को, क्योंकि हम लोग देखेंगे ये जो डिफिनेशन है, डिफिनेशन आगे गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब alpha particle, beta particle, gamma particle का खोज हुआ तो पता चला किसी भी तत्व के गुण को बदला जा सकता है। लेकिन फिर भी ये सबसे पहला डिफिनेशन और सर्वमान्य डिफिनेशन था, इसलिए इसको भी चलाया जाता है। तो डिफिनेशन क्या है तत्व का? सबसे पहला डिफिनेशन, तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसके किसी भी विधि द्वारा जिसके गुणों को बदला नहीं जा सकता, उसे तत्व कहते हैं। लेकिन जनरली हम लोग भी जस्ट देखें कि शुद्ध पदार्थ है, शुद्ध पदार्थ का मतलब है कि यह एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होगा। ये डिफिनेशन अभी तक सही है, इसमें किसी प्रकार की कोई दो राय नहीं है। तो अगर आपसे पूछे कि तत्व क्या है, तो तत्व का सबसे सर्वमान्य डिफिनेशन जिसको सभी ने स्वीकारा वो क्या है, तो तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जो एक ही प्रकार के एटम से मिलकर बना हो, उसे क्या कहते हैं, तत्व कहते हैं। इसको नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन याद रखना है कि इससे भी बेहतर डिफिनेशन आ चुका है जनरली। और जनरली समझे तो अगर देखिए, अगर किसी परिभाषा, किसी तत्व, किसी आयाम को अगर परिभाषित करो तो जितने भी रूप में प्रभावित, परिभाषित किया जा सकता है, लेकिन उसका जो मूल रूप होगा, मूल रूप एक ही होगा, अगर समझिए तो इसे भी देख लीजिए, इसका कहना भी वही है।
कि तत्व को, तत्व के गुण को बदला नहीं जा सकता। इसका कहना भी वही है कि तत्व के गुण को बदला नहीं जा सकता। और इसके बाद अगर देखें तो अभी जो तत्व का डिफिनेशन है, इंपॉर्टेंट डिफिनेशन, उसे कहते हैं कि तत्व वह शुद्ध पदार्थ है। जनरली देखें तत्व सही में क्या है, शुद्ध पदार्थ है, जिसका नाभिकीय आवेश, जिसके सभी परमाणु का नाभिकीय आवेश समान होता है। मतलब अगर मान लीजिए सोडियम है ये, तो सोडियम के अगर इस परमाणु को उठा के मैं देखूं तो हम जानते हैं कि सोडियम के नाभिक पर कौन सा चार्ज, एक प्लस, तो दूसरे सोडियम पर भी याद रखना एक प्लस, तीसरे सोडियम के परमाणु पर भी एक प्लस। मतलब कह सकता हूं कि तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसके तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसके सभी परमाणु पर समान नाभिकीय आवेश, उसे क्या कहते हैं, तत्व कहते हैं। तो ये हमारा क्या है, तत्व है। अब समझते हैं तत्व के बारे में कुछ खास बात, समझिए तो देखते हैं तत्व। अब मैं आप बता दूं कि तत्व जो है, तत्व होते हैं जनरली समझिए, यहां से सवाल बनेंगे एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखिए तत्व की अगर बात करें तो तत्व के भाग कौन से हैं, तो तत्व के भाग कौन से, तत्व मतलब इसका मतलब है तत्व किससे बना होता है, तो तत्व बना होता है परमाणु से। ये बातें कंप्लीट। उसके बाद बात कर, करें कि तत्व कौन कौन से अवस्थाएं पाया जा सकता है, तो तत्व के याद रखना है तीन अवस्थाएं हो सकती है, क्योंकि तत्व क्या है, पदार्थ है, और पदार्थ की जब तीन अवस्था है तो तत्व के भी कितने अवस्था होंगे, तीन। और तत्व के जो तीन अवस्थाएं होती है वो हो सकती है फर्स्ट जिस, जिसका नाम है ठोस हो सकती है। तत्व की दूसरी अवस्था क्या हो सकती है, द्रव हो सकती है, और तत्व के तीसरी अवस्था गैस हो सकते हैं। ठीक है, इसके बाद अगर बात करें तत्व की, तो तत्व के अगर प्रकार की बात करें कि तत्व के गुण, गुण के आधार पर तत्व को कितने भाग में बांटा गया है, तो तीन भाग में बांटा जा सकता है। और एक याद रखना जिसे कहते हैं धातु, एक अधातु और एक उपधातु। मैं बिल्कुल बेस बना रहा हूं कि केमिस्ट्री को कैसे आसानी से समझा जा सकता है, तो बिल्कुल इस डायग्राम से समझा जा सक-, जा सकता है। चलिए, तत्व, तत्व किससे बना होता है, तत्व बना होता है परमाणु से, एक ही प्रकार के परमाणु से या अलग अलग प्रकार के परमाणु से, तो एक ही प्रकार के परमाणु से। इसके बाद बात करें तत्व के कितने अवस्थाएं हो सकती है, तो तत्व तीन रूप में हो सकते हैं, ठोस रूप में, द्रव रूप में और गैस रूप में। अब सवाल है कि तत्व की संख्या भी, वर्तमान में तत्व की संख्या कितनी है, तो तत्व की संख्या 118 है, जिसमें से चार तत्वों का नामकरण अभी नहीं हुआ है। इसका मतलब है कि साफ साफ 114 तत्वों का नामकरण संभव है। अब याद रखना है कि जो तत्व हैं तो तत्व की संख्या कितना है? 118। अगर इसमें बात करें तो 118 तत्व में देखें तो गैस कितने, तो 118 तत्व में गैस याद रखना 11 है। इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं कि हमारे ब्रह्मांड में 11 गैस मौजूद है, तत्व के रूप में जो गैस है वो 11 है। बाकी इसके अलावा बहुत सारे गैस है, जैसे मैं इस बात को समझिए, अगर मैं कहूँ हाइड्रोजन तो हाइड्रोजन तत्व भी है, तात्विक गैस है। लेकिन अगर याद रखिए यौगिक की गैस की बात करें या आणविक गैस की बात करें तो जैसे देख लीजिए, जैसे बात करें CO2, तो CO2 gas है, N2O gas है, NO2 gas है, ऐसे अनंत गैसें मौजूद है। लेकिन अगर यहाँ बात करें जितने भी तत्व 118, 118 तत्वों में से कितने तत्व है जो गैसीय अवस्था में पाए जाते हैं तो उसकी संख्या 11 है। अगर इसके बात करें द्रव कितने, तो द्रव है 2। देख लीजिए अब टोटल तत्व देख लीजिए 118 है, जिसमें से 11 गैस है और 2 द्रव है। यहाँ से बीपीएससी कई बार सवाल, हालांकि बीपीएससी नहीं, जनरल कंपटीशन में बार बार सवाल पूछा जाता है कि कौन से ऐसे तत्व हैं जो द्रव अवस्था में पाए जाते हैं, तो तत्व की संख्या 2 है। एक कौन है, तो एक का नाम है ब्रोमीन, गौर कीजिए, एक का नाम क्या है, ब्रोमीन, और एक का नाम है मरकरी। याद रखना है ब्रोमीन और एक का नाम है मरकरी, जिसे पारा कहते हैं। और इसे मरकरी को सूचित किया जाता है Hg से, क्योंकि हाइड्राजाइलम, हाइड्राजाइलम इसका संकेत होता है ग्रीक भाषा में। अब याद रखना है, इस बात को समझिए, मैं बोल रहा हूं नाम ब्रोमीन, मैं पीछे भी बता चुका हूं, अगर आप कोई तत्व समझ में है कि धातु या धातु, मेरे साथ बोलिए ब्रोमीन, अंत में अगर न आ जाए, न ब्रोमीन अंत में न आ जाए, देखिए बोलिए मेरे साथ ब्रोमीन अंत में न आ रहा है, मतलब वह नॉन मेटल होगा, न से नॉन मेटल होगा, अधातु होगा। तो सवाल यही पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा अधातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, उसका नाम ब्रोमीन है। ये क्या है, नॉन मेटल अधातु है। एक दो इसके एक्सेप्शन होंगे स्ट्रिक के। जनरली देखिए ऑक्सीजन, हाइड्रोजन अंत में ना आ रहा है, नाइट्रोजन अंत में ना आ रहा है, अधातु है। याद रखना। इसके बाद बात करें मरकरी की, तो मरकरी क्या है, हाइड्राजाइलम, अंत में यम आ रहा है, यम, जिसके अंत में यम आएगा धातु होगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा है कि कौन सा ऐसा तत्व, कौन सा ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, उसका नाम क्या है, मरकरी। और कौन सा ऐसा अधातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, उसका नाम क्या है, ब्रोमीन। गलत नहीं कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। गैस कितने, 11। हम लोग गैस बिल्कुल देख लेंगे, जस्ट देखेंगे अगले स्लाइड में गैस, क्योंकि हम लोग शुरू से 1 से लेकर 30 तत्व अभी याद करने वाले हैं। तो यहाँ हम लोग जितने 11 गैस हम लोग वहां देख के फिर यहाँ रिपीट कर लेंगे। अब बात करें ठोस कितने बचे, तो मुझे बताइए 118 तत्व, 118 तत्व में से 11 गैस है और 2 द्रव है, तो बचे कितने, 105। और 105 क्या हो जाएंगे, ठोस हो जाएंगे। तो अगर आपसे पूछे कि 118 तत्व में से कितने तत्व है जो ठोस अवस्था में, तो 105। कितने तत्व है जो द्रव अवस्था में, तो याद रखना है 2। कितने तत्व है जो गैसीय अवस्था में, तो 11। लेकिन कभी-कभी ऐसा सवाल पूछा जाता है कि कौन ऐसे तत्व हैं जिसके गलनांक काफी कम होता है। तो गलनांक समझिए, गलनांक कम होने का क्या मतलब है, अगर आप उसे रूम टेम्परेचर पर रख देते हैं, रूम टेम्परेचर का साफ साफ मतलब होता है 25 डिग्री के आसपास।
तो 25 डिग्री सी के आसपास उसे रख देते हैं तो गलने लगता है। उसका नाम बड़ा आसान है, बोलिए मेरे साथ, गलने लगता है मतलब गैलियम। गैलियम ऐसा तत्व है जिसको अगर आप रूम टेम्परेचर पर रख देते हैं, हाथ पे अगर पकड़ते हैं, हाथ पे रखते हैं तो हमारे शरीर का टेम्परेचर कितना है, तो एक स्वस्थ मनुष्य के बॉडी का टेम्परेचर होता है छत्तीस दशमलव चार डिग्री सी, छत्तीस दशमलव चार डिग्री सी। ये सवाल पूछा जाता है एग्जाम में, तो छत्तीस दशमलव चार डिग्री सी है। और याद रखिए अगर उसे आप अपने हाथ पे रखते हैं तो हाथ पे जैसे ही रखते हैं तो वह गलना शुरू कर देता है, उसका नाम क्या है, गैलियम। और बिल्कुल इसी टेम्परेचर के अनुकूल इतना ही मेल्टिंग पॉइंट होता है जिसका नाम है फ्रांसियम। तो दो तत्व आपको अलग से याद रखना है जिसका गलना का, काफी कम होता है, एक उसका नाम क्या है, दो तत्व और अलग से, एक है गैलियम और एक याद रखना है फ्रांसियम। अगर दोनों पूछे कि दोनों क्या है, धातु है अधातु है, तो कुछ नहीं करना है, बिल्कुल अनपढ़ लोग भी बता देंगे सुन के। गैलियम अंत में आ रहा है यम, धातु है, फ्रांसियम अंत में आ रहा है यम, धातु है, तो याद रखना है। लेकिन अगर बात करें फ्रांसियम कैसा तत्व है, तो फ्रांसियम इसका खोज फ्रांस में हुआ था, इसलिए इसका नाम फ्रांसियम रखा गया। और याद रखना है यह रेडियो सक्रिय तत्व है। तो अगर आपसे पूछे कि रेडियो सक्रिय धातु कौन सा है, तो फ्रांसियम रेडियो सक्रिय धातु है, radio active, radio active metal. तो ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट बात है। तो इतना बात हमारा हो गया कंप्लीट। अब समझते हैं, अब हम क्या देखेंगे। देखिए हमारा लेसन क्या होगा, धातु अधातु उपधातु, वो प्रॉपरली इसके बाद हम लोग लेसन पढ़ेंगे। जनरली एनसीईआरटी में टेंथ क्लास में पढ़ना भी है इस लेसन को, धातु अधातु उपधातु, और यहाँ से बीपीएससी बार बार सवाल उठाती है। अब समझना है कि इसको हम लोग एक पार्ट में देखेंगे। अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, बिल्कुल देखिए ठीक से, तो हम लोग देखेंगे ठोस द्रव गैस। अच्छा एक बात, तो तत्व कौन कौन से हैं, और ये आपको याद करना पड़ेगा, ये मजबूरी है। अगर आप टेबल नहीं सीखे होते हैं तो आपको आगे कैलकुलेशन करने में दिक्कत होती है, आपको बिल्कुल समझ में नहीं आता। उसी प्रकार से अगर आपको केमिस्ट्री समझना है तो आपको तत्व याद करना पड़ेगा। तो अगर तत्व की बात करें तो देखिए तत्व और तत्व के कुछ परमाणु संकेत, तत्व के कुछ संकेत होते हैं सबसे पहले, और तत्व के कुछ परमाणु संख्या होते हैं जिसे एटॉमिक नंबर कहते हैं, और तत्व के कुछ परमाणु भार होते हैं जिसे एटॉमिक वेट कहते हैं या फिर एटॉमिक मास कहते हैं। याद रखना है परमाणु संख्या को सूचित किया जाता है जेड से। अभी ये बातें बिल्कुल समझ में नहीं आएगी, थोड़ा सा पेशेंस रखना है, वेट कर, वेट करना है, आपको समझ में पूरा आएगा बढ़िया से। बस आपको याद रखना, अगर आपसे पूछा जाए अभी कि परमाणु संख्या को किससे सूचित करते हैं तो याद रखना है जेड से। उसके बाद अगर बात करें कि एटॉमिक वेट या एटॉमिक मास को सूचित किससे करते हैं तो याद रखना है एम से या ए से, कैपिटल ए से। यह है सिंबल, सिंबल। चलिए तो अगर तत्व की बात करें तो सबसे पहला तत्व कौन है? सबसे पहला तत्व है हाइड्रोजन। यहाँ से कई बार सवाल एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा तत्व है जिसके परमाणु संख्या और परमाणु भार दोनों समान होते हैं, वो तत्व हाइड्रोजन है। तो याद रखना इसका खोज किया था हेनरी कैवेंडिश ने। तो सबसे पहला तत्व क्या है हमारा? हाइड्रोजन।
याद रखना है, समस्या ना हो इसलिए हिंदी में लिख देता हूँ हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का संकेत क्या होगा, तो देख लीजिए हाइड्रोजन का संकेत है एच, और परमाणु संख्या कितने हैं एक, परमाणु भार कितने हैं एक, याद रखना है। उसके बाद बात करें दूसरा तत्व क्या है, हीलियम। हीलियम, इसका संकेत हो जाएगा एच ई, उसके बाद याद रखना है दो और परमाणु भार चार। एक काम करते हैं हम लोग अभी जनरली परमाणु भार निकालने का एक तरीका सीखेंगे, बहुत आसान है। हम ऐसा करते हैं पहले तत्व लिख लेते हैं, हीलियम, उसके बाद देख लेते हैं लिथियम, इसके बाद बेरिलियम। जब पीरियोडिक टेबल अभी डिस्कस करूंगा उसके बाद आपको सब कुछ याद हो जाएगा बारी बारी से, इसका कॉन्सेप्ट भी इसका ट्रिक भी है। हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, उसके बाद बोरॉन, इसके बाद कार्बन, उसके बाद नाइट्रोजन, इसके बाद ऑक्सीजन। मेरे साथ बोलते रहना है, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, इसके बाद फ्लोरीन, इसके बाद नियॉन। हालांकि आगे पढ़ेंगे लेकिन एक बार डिस्कस कर लेते हैं इसका यूज कहाँ कहाँ है। तो हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन याद रखना, इसे भविष्य का ईंधन कहते हैं। और साथ में भी याद रखना जो बैलून आप लोग देखते हैं जो आकाश में उड़ती है, उस बैलून में हाइड्रोजन गैस भरा जाता है। लेकिन हाइड्रोजन गैस काफ़ी अत्यधिक क्रियाशील है, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तुरंत अभिक्रिया कर लेती है और अभिक्रिया करके जल जाती है और इससे बैलून फट सकता है या फिर कई प्रकार की दुर्घटनाएं हो सकती है। इसलिए अब वर्तमान समय में हाइड्रोजन गैस न भर के और उसकी जगह पर हीलियम भरा जाता है। लेकिन अगर आपसे पूछे, क्वेश्चन पूछा जाए कि आखिर हाइड्रोजन गैस क्यों भरा जाता है, हीलियम ही क्यों भरा जाता है, बाकी दूसरा गैस हम क्यों नहीं भरते गुब्बारा में, तो देखना है ठीक से कि गुब्बारा जनरली ऐसा है और हमारे वायुमंडल में जो गैस मौजूद है, कौन कौन सी गैस मौजूद है, नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट, उसके बाद बात करें ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट और कार्बन डाइऑक्साइड कितना परसेंट, जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट। हम जानते हैं अगर आप एक ईंट लीजिए और ईंट लेके जोर से बजार दीजिए उसे, अगर उसे पटक देते हैं ईंट को तो गौर कीजिएगा ईंट का वजन ज़्यादा है इसलिए वो नीचे जाएगा और धूल कण जो आप आसपास है वो धूल कण काफ़ी हल्का इसलिए ऊपर जाएगा। हम जानते हैं कि दुनिया में कोई भी वस्तु जिसका द्रव्यमान काफ़ी कम हो, जो काफ़ी हल्का हो, ऊपर की ओर जाती है और जिसका द्रव्यमान काफ़ी ज़्यादा वो नीचे की ओर जाता है। देख लीजिए ठीक से, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब भारी गैस है हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में। जब हम गुब्बारा में हाइड्रोजन भर देते हैं तो हाइड्रोजन गैस काफ़ी हल्की है, हल्की क्यों है तो इसका मास देख लीजिए, एटॉमिक मास देखिए काफ़ी हल्की, एक सबसे कम, सबसे हल्का होता है हाइड्रोजन गैस, और हल्का होने के कारण याद रखना है कि ये वायुमंडल में उड़ने लगती है। लेकिन वायुमंडल में याद रखना कि ऑक्सीजन गैस है, ऑक्सीजन गैस से अभिक्रिया करके एच बना देती है, जिससे विस्फोट भी हो सकता है। इसलिए अब हाइड्रोजन गैस को हटा के और इसकी जगह पर हीलियम भरा जाता है। हीलियम निष्क्रिय गैस है, अक्रिय गैस है, इनर्ट गैस है, नोबल गैस है। और यह अक्रिय गैस, देखिए नाम है अक्रिय, जो किसी से क्रिया ना करे, अक्रिय होती है, इसलिए याद रखना है हीलियम गैस भरा जाता है। इस बात को याद रखना है, हीलियम गैस किसी को भी अक्रिय कर देती है। जनरली याद रखिए, जब कृत्रिम श्वसन दिया जाता है, वेंटिलेटर पे कृत्रिम श्वसन दिया जाता है, तो वहाँ जब कृत्रिम श्वसन दिया जाता है वहाँ भी ऑक्सीजन के साथ हीलियम का प्रयोग करते हैं। और आवाज़ बदलने के लिए अगर आप कपिल शर्मा शो कभी देखिए, एक शो है मरजावा की टीम जब आई थी तो इसमें रितेश देशमुख वगैरह सब आए थे, तो कपिल शर्मा सब लोग के साथ ऐसा कोई खेल खेलते हैं कि गुब्बारा में जनरली गुब्बारा दिया जाता है और उसे मुंह में ऐसे डाल के और फिर आवाज़ निकाला जाता है, तो आवाज़ निकाला जाता है फिर उनका आवाज़ एकाएक बदल जाता है। अगर ये सवाल एक बार पूछा गया एनडीए में, एक बार क्वेश्चन पूछा गया है यूपी PCS में कि कौन सी ऐसी गैस है जो किसी व्यक्ति का आवाज़ बदल सकता है क्षणिक समय के लिए, लंबे समय के लिए नहीं, कुछ समय के लिए, तो उस गैस का नाम है हीलियम। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि आवाज़ बदलने वाली गैस कौन सी है तो उसका नाम हीलियम है, तो ये बात याद रखना है। उसके बाद अगर बात करें लिथियम, तो लिथियम एक ऐसी धातु है जिसे चाकू से काटा जा सकता है और काफ़ी रिएक्टिव है। अगर पूछे कि सबसे क्रियाशील धातु कौन सा है, लिथियम, सबसे हल्की धातु कौन सा है, तो लिथियम। उसके बाद अगर बात करें बेरिलियम, तो बेरिलियम याद रखना है, इसका प्रयोग प्रशीतक के रूप में करते हैं। इस बात को याद रखना जो मैं बोल रहा हूँ, अगर आप लिख सकते हैं तो लिख लीजिए, मैं इसको आगे डिस्कस कर, करूंगा सभी टॉपिक को, लेकिन एक हल्का सा आयाम है जो आगे आपको इस चीज में जोड़े रखेगा। कार्बन की बात करें तो कार्बन पूरे केमिस्ट्री में जितने तत्व है सबसे अधिक तत्व कार्बन का, सबसे अधिक यौगिक कार्बन का होता है। देख लीजिए मैं बता चुका हूँ तत्व कितने, 118, 118 तत्व में से कार्बन को एक साइड खींच लीजिए, बचा कितना, 117, 117 तत्व मात्र 50,000 के आसपास यौगिक बना पाते हैं और कार्बन अकेला 14 अरब के आसपास यौगिक बनाता है। इसलिए केमिस्ट्री का एक पार्ट हो जाता है जिसे कहते हैं कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, जिसे कहते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो कार्बन में कुछ ना कुछ तो खास होगा। और जानते हैं कार्बन सभी में विद्यमान है, मुझ में है, आप में है, सब में है, सब में है, इसलिए कार्बन को सार्वभौमिक तत्व कहते हैं। इस बात को याद रखना है। नाइट्रोजन हम जानते हैं हमारे वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस, गैस कौन सी है, नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन प्रोटीन का प्रमुख घटक है। ऑक्सीजन जानते हैं, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का खोज प्रिस्टले ने किया था, नाइट्रोजन का खोज रदरफोर्ड ने किया था। फ्लोरीन याद रखना सबसे अधिक ऑक्सीकरण क्षमता या फिर कौन सी ऐसी अधातु है जो सबसे अधिक क्रियाशील, उसका नाम फ्लोरीन है। और नियॉन, जैसे आजकल देखते होंगे कि कुछ ऐसा, अ, मतलब मान लीजिए एडवर्टाइजमेंट हो रहा है किसी दुकान को, तो रात में देखते हैं कि एक बोर्ड लगा हुआ है और रात में जिस जनरली उसे कहते हैं बीकॉन लाइट कहते हैं। तो मान लीजिए जैसा बोर्ड लगा हुआ है पूरा और लिखा हुआ है अन्नपूर्णा मिष्टान भंडारम ऐसे, और रात में भी चमक रहा है, तो अगर आपसे पूछे उसे कहते हैं सजावटी लाइट, तो सजावटी लाइट में किस गैस का प्रयोग करते हैं, तो सजावटी लाइट में याद रखना है बीकॉन नियॉन गैस का प्रयोग करते हैं। रोमांटिक लाइट में नियॉन गैस का प्रयोग करते हैं। तो सवाल पूछा जाता है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, ये 10 तत्व है। इसके संकेत देखिए तो चलिए लिथियम के संकेत क्या हो जाएगा, एल आई।
बेरिलियम का संकेत बी ई, बोरन का संकेत बी, कार्बन का संकेत सी, नाइट्रोजन का संकेत एन, ऑक्सीजन का संकेत ओ, फ्लोरीन का संकेत एफ और नियॉन का संकेत एन ई। ठीक है, एटॉमिक नंबर बिल्कुल रोल नंबर जैसा है। तो चलिए एक, दो, उसके बाद तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। चलिए हम लोग एटॉमिक वेट एक साथ देखेंगे सबका। हम अगले स्लाइड में अगला तत्व लिखते हैं। तो नियॉन तक हो चुका है, इसके बाद है सोडियम, उसके बाद है मैग्नीशियम, क्लोरोफिल का घटक है मैग्नीशियम, याद रखना है। उसके बाद है एल्युमिनियम, एल्यूमिनियम, इसके बाद है सिलिकॉन। अगर आपसे पूछे कि सबसे अच्छा उपधातु कौन है तो सिलिकॉन। अर्धचालक सबसे अच्छा कौन है? सिलिकॉन। उसके बाद पूछे कि जो हमारा चिप्स होता है मेमोरी वगैरह, उसमें कौन सा अधातु का प्रयोग करते हैं? सिलिकॉन, याद रखना है। उसके बाद सौर पैनल में किस धातु, किस उपधातु का प्रयोग होता है तो याद रखना है सिलिकॉन। इंपॉर्टेंट बात है। तो सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, सिलिकॉन, उसके बाद फास्फोरस, उसके बाद सल्फर, उसके बाद क्लोरीन, उसके बाद आर्गन, पोटेशियम और उसके बाद कैल्शियम। चलिए हम लोग क्या देखेंगे इसके बाद, संकेत देखेंगे सबका। एक तत्व है, संकेत क्या होना चाहिए, तो देखिए गौर करते हैं संकेत कैसे। जैसे मान लीजिए आपका नाम राम नरेश है, तो राम नरेश यादव है मान लीजिए, तो आप नाम क्या लिखेंगे? आर एन यादव। तो आपने क्या किया संकेत के लिए फर्स्ट एंड राम नरेश, राम नरेश तो राम, राम का आर, नरेश का एन। हम क्या सिंबल कैसे लिखते हैं, संकेत कैसे लिखते हैं, तो अपने नाम का जो प्रमुख जहां दबाव पड़ता है, जिस वर्ड पे दबाव पड़ता है उसका फर्स्ट लेटर हम लिख लेते हैं, वैसे सिंबल लिखते हैं। अगर इधर देखें तो सोडियम, सोडियम का संकेत तो एसो होना चाहिए, लेकिन याद रखना कि साहित्य ज्ञान और विज्ञान का खोज यूनान में हुआ है, इसलिए यूनान में एक वर्ड चलता है जिसका नाम है ग्रीक वर्ड। और हम लोग भले यहाँ जैसे देख लीजिए, हम लोग यहाँ कहते हैं सन, सूर्य भगवान को क्या कहते हैं सन, लेकिन यूनान में चले जाइए तो सूर्य भगवान को कहा जाता है हीलियस। यहाँ हम लोग कहते हैं काला को कहते हैं ब्लैक, अगर यूनान में चले जाए तो काला को कहा जाता है कार्बो। यहाँ जनता को क्या कहते हैं पीपल, और वहाँ कहा चले जाइए तो जनता को कहा जाता है डिमोस। समझिए यहाँ रूल, शासन करना होगा क्या कहते हैं रूल, उसी प्रकार से वहाँ चले जाए तो कहा जाता है उसे क्रेसिया। तो अलग अलग वर्ड है। तो वही समझिए कि यहाँ हम लोग सोडियम बोलते हैं और वहाँ चले जाइए तो वहाँ कहा जाता है सोडियम को नाइट्रियम। यहाँ हम लोग बोलते हैं पोटेशियम और वहाँ चले जाइए तो पोटेशियम को कहा जाता है कालियम।
तो मैंने क्या बताया, सोडियम को वहाँ क्या कहा जाता है, तो वहाँ कहा जाता है नेट्रियम, चूंकि उत्पत्ति वहीं से हुई है इसलिए सिंबल हम वहीं से उठाते हैं। तो फर्स्ट लेसन, फर्स्ट लेटर क्या है, एन। अब देखिए संकेत कहाँ, सोडियम का संकेत क्या ले सकते थे, एन ले सकते थे, लेकिन आपको याद होगा कि एन सिंबल किसका है, नाइट्रोजन का। देख लीजिए, तो देखिए ये तो तकरार हो जाएगी फिर, इसलिए याद रखना है मामला क्या है, यहाँ बदला जाता है चीजें, और, और यहाँ सोडियम का संकेत क्या लेते हैं हम, एन, और अन्य कोई प्रधान अक्षर ए लेते हैं, तो सोडियम का संकेत क्या हो जाएगा, एन ए, कंप्लीट। इसके बाद अगर बात करें मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम का संकेत एम जी, एल्युमिनियम का संकेत ए एल, सिलिकॉन का संकेत एस आई, फास्फोरस का संकेत पी, सल्फर का संकेत एस, क्लोरीन का संकेत सी एल, आर्गन का संकेत ए आर, पोटेशियम का संकेत के, क्योंकि मैंने बताया पोटेशियम को क्या कहा जाता है ग्रीक भाषा में, तो कालियम, इसलिए पोटेशियम का के। और कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम का संकेत क्या होता है, सी ए, ठीक है। अब हम लोग देखने वाले हैं परमाणु संख्या। तो परमाणु संख्या बिल्कुल कैसा है, रोल नंबर जैसा। अच्छा, परमाणु संख्या का सेंस ये मत समझिए कि परमाणु की संख्या मतलब अगर मैं लिखूं सोडियम के परमाणु संख्या ग्यारह है, इसका मतलब ये नहीं कि सोडियम में ग्यारह परमाणु होंगे। इसका परमाणु की संख्या हम देखेंगे एवोगैड्रो नंबर से होता है कि किसी भी एक मोल कोई भी तत्व हो तो उसमें six point zero two two into ten to the power twenty three कण मौजूद हो सकते हैं। लेकिन अगर बात करें कि सोडियम में ग्यारह क्या है, तो ग्यारह परमाणु संख्या का मतलब होता है प्रोटॉन की संख्या। मैग्नीशियम की कितना, बारह, एल्यूमिनियम का कितना, तेरह, सिलिकॉन का कितना, चौदह, फास्फोरस का कितना, पंद्रह, सल्फर का सोलह, क्लोरीन का सत्रह, आर्गन का अठारह, उसके बाद पोटेशियम का उन्नीस और कैल्शियम का कितना, बीस। अब हम लोग देखने वाले हैं परमाणु भार। परमाणु भार को सूचित किससे करते हैं, ए से, और परमाणु संख्या को जेड से। अब देखिए एक तरीका है क्या, परमाणु संख्या परमाणु भार निकालेंगे कैसे, प्रॉपर परमाणु भार। तो मान लीजिए देखिए परमाणु भार निकालने के लिए हमें सबसे पहले देखना है परमाणु संख्या पे। परमाणु संख्या देखेंगे अगर वो इवन नंबर है और अगर वो ऑड नंबर है, एक बार देखते हैं हम लोग यूज करके देखते हैं, फिर हम लोग समझते हैं बात को। देखिए हाइड्रोजन एक एक, अच्छा हीलियम क्या है दो, और परमाणु भार कितना है चार, गौर कीजिए। लिथियम तीन, आगे देख बेरिलियम चार, उसके बाद बोरन पाँच, कार्बन छः, यहाँ से देखते हैं पाँच, तो पाँच है तो कितना हो जाएगा ये दस, छः कितना हो जाएगा बारह, नाइट्रोजन सात कितना हो जाएगा चौदह। अब समझना ऑक्सीजन आठ कितना हो जाएगा सोलह। हम एक बार लिखते हैं फिर इसको समझेंगे कि निकालना कैसे है। उसका देखिए फ्लोरीन नौ कितना हो जाएगा उन्नीस, नियॉन दस कितना हो जाएगा बीस, देख लेते हैं लिथियम का तीन कितना हो जाएगा सात, बेरिलियम का चार कितना हो जाएगा नौ। अब इसमें समझते हैं, चलिए हम लिख दिए। अब निकालते कैसे हैं, मैं एक तरीका बता दूं, देखिए अगर किसी भी कोई भी परमाणु प्रॉपर तत्व जानते हैं आप, तत्व याद कर लीजिए और तत्व याद करने के बाद आपको परमाणु संख्या खुद निकल जाएगा। अगर, अगर एक लाइन से आप याद कर लेते हैं hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium. अब अगर आप इसे याद कर लेते हैं तो बहुत आसान है। करना क्या है, परमाणु संख्या लिखिए। अगर परमाणु संख्या इवन है मतलब सम संख्या है, बचपन में हम लोग खेल खेलते थे कि काग की दोष, मतलब काग मतलब होता है ऑड नंबर और दोस्त मतलब होता है जोड़ा, तो खेल खेलते थे एक बार, तो याद रखना अगर सम संख्या इवन नंबर हो मतलब दो सौ इवन नंबर हो तो कुछ नहीं करना, उसके परमाणु संख्या का दुगना कर दीजिए, वही आपका परमाणु भार होगा। ठीक है, ये सब में हो जाएगा, बस एक्सेप्शन एक दो है वो याद रखना है। तो कैसे निकालेंगे परमाणु भार, कुछ नहीं करना है बिल्कुल, परमाणु संख्या देखना है, परमाणु संख्या अगर इवन है तो उसको दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, परमाणु भार निकल जाएगा। अगर, अगर परमाणु संख्या क्या है, ऑड है, तो ऑड है तो क्या करना है, कुछ नहीं, आप क्या कीजिए दो से मल्टीप्लाई कीजिए और एक जोड़ दीजिए तो क्या निकल जाएगा परमाणु भार। फिर से देखिए मैं क्या बता रहा हूं, अगर परमाणु संख्या क्या है, इवन है, जैसे याद रखिए दो इवन है, याद रखना है, उसके बाद देखिए चार इवन है, उसके बाद देखिए छः, उसके बाद देखिए आठ इवन है सब। अगर इवन परमाणु संख्या है तो दो से मल्टीप्लाई कीजिए, फाइनल क्या होगा आपका, परमाणु भार निकल जाएगा। अगर मान लीजिए ऑड है तो ऑड है तो क्या, ऑड है तो क्या करना है, दुगना करना है, एक जोड़ देना है, फिर आपका परमाणु भार निकल जाएगा। अब इसे समझते हैं कैसे, कुछ एक्सेप्शन क्या है, तो एक्सेप्शन याद रखना है, एक्सेप्शन हम साथ साथ में देख लेते हैं। देखिए चलिए हाइड्रोजन का तो आपको याद रखना ही है हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन का एक और परमाणु भार कितना, एक, एकमात्र ऐसा तत्व है जिसके परमाणु संख्या परमाणु भार समान होते है, इसमें न्यूट्रॉन जीरो। उसके बाद बात करें हीलियम की, तो हीलियम देखिए परमाणु संख्या दो, देख के बताइए जल्दी, इवन या ऑड, तो इवन है, और इवन है तो क्या करना है, दुगना कर देना है, दो दूनी चार, ये निकल गया परमाणु भार। बात करें लिथियम की, तो मैंने क्या कहा, अगर वह विषम संख्या है तो दुगना कीजिए और एक जोड़ दीजिए, तो तीन दूनी छः, छः एक सात। अगर याद रखना है बेरिलियम, तो बेरिलियम क्या है, चार, चार दूनी आठ, सम संख्या है, तो सम संख्या क्या करना है, दुगना करना है। लेकिन याद रखना है बेरिलियम, बस याद रखना है एक्सेप्शन है बेरिलियम। फिर याद रखना है नाइट्रोजन एक्सेप्शन है, तो याद रखना है बेरिलियम, बेरिलियम क्या करना है, चार है, इवन है, रूल क्या होना चाहिए, चार का दुगना आठ, तो याद रखना है आठ, लेकिन इसका याद रखना है परमाणु भार कितना होता है, नौ। उसके बाद देखिए पांच क्या है, बोरन, तो बोरन कितना है पांच, और पांच दूना दस, विषम संख्या तो एक ग्यारह, तो याद रखना है इसका दस भी याद रखना है और ग्यारह भी याद रखना है। इस पर बात करेंगे क्यों, कार्बन छः इवन नंबर है, इवन दो से मल्टीप्लाई करना है कितना हो जाएगा बारह। उसके बाद बात करना है नाइट्रोजन सात, तो क्या है, मैंने क्या क्या बताया, अपवाद है ये, तो नाइट्रोजन सात है तो विषम संख्या में क्या होता है, दुगना करके एक जोड़ना है, लेकिन वैसा नहीं करना है बिल्कुल, इसका याद रखना है मात्र दुगना करना है। उसके बाद देखिए ऑक्सीजन इवन नंबर है, आठ दूना सोलह, नौ क्या है, विषम संख्या है तो नौ दूनी अठारह कितना उन्नीस।
और दस दूनी कितना? बीस, इवन नंबर है। आगे देखिए सोडियम ग्यारह, तो ग्यारह का दुगना कीजिए बाईस, और odd even number sorry odd number है तो ऑड नंबर में क्या करना है, ग्यारह दूनी बाईस है कितना? तेईस। देखिए इवन नंबर है तो बारह दूनी चौबीस, ऑड नंबर है तो तेरह दूना छब्बीस है कितना? सत्ताईस। देखिए सम संख्या है तो सम संख्या तो कितना हो जाएगा? अट्ठाईस, पंद्रह। और देख लीजिए फास्फोरस पंद्रह है फास्फोरस, तो पंद्रह क्या है? ऑड नंबर है, ऑड नंबर का दुगना कीजिए तो कितना? तीस, और एक जोड़ दीजिए इकतीस। सोलह क्या है? सम संख्या तो बत्तीस। बस सम संख्या देखिए दुगना कर दीजिए, विषम संख्या देखिए दुगना गुना करके एक जोड़ दीजिए। देखिए क्लोरीन का सत्रह तो सत्रह दुना चौंतीस, एक जोड़िए तो पैंतीस। याद रखना है पूरे केमिस्ट्री में दो तत्व आपको याद रखना है, इधर एक क्लोरीन और एक कॉपर। क्लोरीन का याद रखना है परमाणु भार विषम मतलब प्रॉपर <clears throat> भिन्न में होता है, और क्लोरीन का होता है पैंतीस दशमलव पाँच, और कॉपर का याद रखना है तिरसठ दशमलव पाँच, इसको याद रखना है। तो पैंतीस है तो पैंतीस दशमलव पाँच, और अठारह देखिए आर्गन अठारह, तो अठारह दुना कितना? छत्तीस, छत्तीस होना चाहिए, लेकिन बात करते हैं इस पर। देखिए पोटेशियम उन्नीस और उन्नीस दुना अड़तीस है कितना? उनचालीस, और बीस, बीस दुना कितना? चालीस। अब समझते हैं डाल्टन के कॉन्सेप्ट को जिसने गलत किया उस गलती में बहुत बड़ा हाथ है ऑर्गन का। तो आर्गन का कैसे, तो समझिए इस बात को। आर्गन एक ऐसा तत्व है, जैसे आप एक तत्व एक कॉन्सेप्ट पढ़िएगा अभी, समभारिक। समभारिक किसे कहते हैं? एक इसी के अपोजिट होता है समस्थानिक, जिसे कहते हैं आइसोटोप्स और इसे कहते हैं आइसोबार्स। अब समझिए, देखिए समभारिक, सम मतलब बराबर और भार मतलब भार। जब याद रखना है अलग अलग तत्वों के परमाणु के या अलग अलग तत्व के भार समान हो, जैसे मैं बात करूं आर्गन की, देख लीजिए तो आर्गन का परमाणु भार कितना है, तो आर्गन का परमाणु भार यहाँ हम छत्तीस निकालें, लेकिन याद रखिए आर्गन का परमाणु भार याद रखना कितना है चालीस, और कैल्शियम का परमाणु भार कितना है चालीस। तो देख लीजिए ये दूसरा परमाणु है, ये दूसरा परमाणु है, तो अलग अलग परमाणु के अगर भार समान हो, भार समान हो उसे समभारिक कहते हैं। जैसे ऐसे आपको एग्जाम्पल और भी मिलेंगे। और याद रखना है बहुत बड़ा दोष है, जब मेंडलीव ने आवर्त सारणी बनाया तो उसमें एक बहुत बड़ा डिफेक्ट है, और इसी तत्व के कारण मेंडलीव का आवर्त सारणी भी गलत हुआ, डाल्टन का एटॉमिक मॉडल भी गलत हुआ। इसके बाद अगर बात करें तो देख लीजिए निकेल, अगर आप बात करें तो देख लीजिए हम कहते हैं लौह चुंबक कौन है, फेकोनी। तो लोहा का परमाणु भार कितना है छप्पन, कोबाल्ट का कितना है उनसठ, और निकल का कितना है उनसठ। देख लीजिए तो परमाणु भार क्या है, बराबर है। तो याद रखना है जिसके परमाणु भार बराबर हो, परमाणु भार बराबर उसे समभारिक कहते हैं, और जिसके परमाणु संख्या बराबर हो, जैसे देख लीजिए हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन के तीन तत्व, तीन होते हैं समस्थानिक, एक एक एक, और याद रखना है एक दो एक तीन, इसे प्रोटियम कहते हैं, इसे ड्यूटेरियम कहते हैं, इसे ट्राइटियम कहते हैं। कार्बन का देख लीजिए, कार्बन का छः बारह, छः तेरह और कार्बन का छः चौदह। ये रेडियो एक्टिव <clears throat> जितने भी जैसे जीवाश्म का आयु पता करना हो तो कार्बन चौदह से पता करते हैं। तो एक छोटी सी बात, मैं टॉपिक पढ़ा नहीं रहा हूँ, एक आपको मॉडल दिखा रहा हूँ कि ऐसा होता है। मैं क्या बता रहा हूँ कि अगर तत्व के परमाणु भार समान हो, अगर अलग अलग परमाणु के परमाणु भार समान हो तो इसे समभारिक कहते हैं, इस सवाल पूछा जाता है। और अलग, अ-, अगर याद रखना कि परमाणु है और परमाणु के परमाणु संख्या तो समान हो लेकिन परमाणु भार अलग अलग हो तो परमाणु संख्या समान है, इसे रोल नंबर हमने कहा था, रोल नंबर परमाणु संख्या समान हो यानी स्थान बराबर, इसलिए इसे कहते हैं समस्थानिक। तो देख लीजिए समस्थानिक और देख लीजिए समभारिक। मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि आर्गन का क्या निकाले हम लोग, परमाणु भार, तो आर्गन का परमाणु भार कितना रहे चालीस। तो यहाँ याद रखना है आपको कि आर्गन का परमाणु भार कितना याद रखना है चालीस। तो दो तीन जो एक्सेप्शन है उसको याद रखिए, फिर बाकी मामला हो जाएगा कंप्लीट। उसके बाद आप केमिस्ट्री पढ़िए और बार बार इसे देखते रहिए तो आपको लगभग ऐसा लगेगा कि हाँ जितने यूजफुल एलिमेंट है उसको हमने देख लिया। बाकी इक्कीस से लेकर तीस तक हम लोग अगले क्लास में देखेंगे और जनरली कुछ और इंपॉर्टेंट है जैसे सोना, चांदी, मरकरी, इसके अलावा ये सब तत्वों को देखेंगे। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में इसी ऊर्जा इसी उमंग के साथ। जय हिंद, जय भारत।